दिल्ली हाई कोट ने नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़े हुए लोगों को दी है एक बड़ी सौगा चलिए जाल लेते हैं विस्तार से दिल्ली हाई कोट का बड़ा और हम फैसलाब, Amazon, Flipkart और Snapdeal जैसे कमपनियां दारेक्ट सेलिंग यानि सिदे ग्रहकों को समान बेचने वाली कमपनियों का समान बिना उनके मंजूरी के अपने प्लैटफॉर्म पर नहीं बेच सकेंगे जी हाँ बिलकुल सही सुना आप लोगों ने दिल्ली हाई कोट ने ये कमर्स कमपनियों को ऐसा करने से रोक दिया है आपको बता दे कि ये बड़ा फैसला जस्टिस प्रतिभायम सिंग ने अपने अंतिम निर्देश डारेक्ट सेलिंग करने वाले कमपनियों की आचिकाओं पर ये एहन फैसला सुनाया है अब ज़रा विस्तार से जान लेते हैं कि आखिरकार इतने बड़े फैसले के पीछे क्या मकसद हो सकता है दरसल इन कमपनियों ने आरोप लगाया था कि उनके ब्रांडों के उत्पादों को ई-कमर्स कमपनियां अपने प्लैटफॉर्म पर सस्ति दरों पर बेच रही है थरहाउऽ देखनी को मिलता रहा है जिसके ग्रहकों को अच्राइब को सस्ते दामोपर लुब्हानमित ओफर मिलते आए हैं जिसके कारें ग्रहक उन उत्पादों के विशे में ज़्यादा जानकारी नहीं लेते थे और धोका खाते थे उन्हें असली और नकली उत्पादकों के विशे में पता ही नहीं चलता था लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्यूंकि सोट के फैसले के बाद काफी हद तक ग्रहकों की भी मुश्किले कम हुई हैं साफिया गालत ने ये भी सक्त निर्देश दिये हैं कि M.A. औरिफले मोदी केर जैसी डारेट सेलिंग कमपनी के उत्पादकों को बेचने के लिए इकॉमर्स कमपनियों को डारेक्ट सेलिंग कमपनी से इजाज़त लेनी होगी बिना इन कमपनियों के इजाज़त के उनके प्रोड़क्त को बेचना गयर कानूनी माना जाएगा आदालत ने अपने आदेश में कहा है कि जिस तरह से M.A. औरिफले मोदी केर जैसी कमपनियों का नाम, लोगों और प्रोड़क्त की तस्वीरों का गलत उप्यों किया जा रहा था वो सरा सर गलत था साथ ही एक्सपारी डेट वाली दवाई जी हाँ बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने एक्सपारी डेट वाली दवाईयों पर नए लेबल लगा कर धडले से ग्रहांकों को कम गामों पर बेचा जा रहा था इससे ये स्पष्ट रूप से साबित होता है कि उब्रोगताओं को ब्रहमित किया जा रहा था और उनके स्वास्त के साथ एक गंदा मजाग किया जा रहा था हाई कोट के इस बड़े और एहन पैसले पर नेटवर्फ मार्केटिंग से जुड़े लोगों को काफी हद तक रहात मिली है और साथ ही कोट के इस एतिहासिक पैसले पर नेटवर्फ मार्केटिंग से जुड़े लोगों को काफी खुशी भी मिली है उनका कहना है कि कोट के इस पैसले से वैपार में पारदर्शिता आएगी और ब्रहकों को बिना मिलावट के मूल उत्पाद ही मिलेगा जिससे देश में आर्थिक सिर्ता और वैपार में बढ़ोतरी आएगी क्या सबते हैं कि नेट्वर मारकेटिंग से जुड़े लोगों ने हाई कोट के इस पैसले का खुले बिल से स्वागत किया है वहीं इस पूरे मुद्वे पर खुद्रा कारोबारियों के संगटन कैट ने कहा है कि यदि इन बदलाओं को इमंदारी से निभाया जाए तो इस तरह के उत्पादकों के साथ छेड़ चाड़ और जाल साजी और कीमतों को प्रभावित करने वाले कदम तथा इकॉमर्स कम्तियों द्वारा बी जाने वाली अतरिक छुट आरी इतिहास की चीजे हो जाएंगी दोस्तों कोड का फैसला तो सराहनी है लेकिन हम ग्राहकों को सचेट करना चाहते हैं चंद पैसों की लालच और लुगामिक आफर से आप लोग प्रभावित मागों अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने अन्मूल स्वास्त के साथ खिलवार करते हैं याद रखिए जो चीजे आसानी और कम दाम पर मिल जाती हैं वो कभी हमारे स्वास्त के लिए फाइदे मन नहीं हो सकती अगर आप किसी भी डारेक्ट सेलिंग कमपनी का उतपात खरीद रहे हैं तो उस कमपनी और उस कमपनी के उतपात के विशे में पूरी पूरी जानकारी ले ले तब जाके उसे खरीदे साथ हम e-commerce कमपनीओं से भी गुजारिस करते हैं कि कोई भी डारेक्ट सेलिंग कमपनी के प्रोडक्ट को अपने फ्लैट्ट्वां पर बीचने से पहले उन कमपनीओं से इजाज़त जरूर ले ले और साथ ही सरकारी नियमों का पालन करते हुए ग्राहकों को समान बीचे याद रखे ग्राहकों की उमीदों के साथ खिलवार करना खुद को धोखा देना है